हर कोई ये बोलता है कि घर खरीदने से पहले builder का background अच्छे से चेक कर लेना चाहिए, ये इवैल्यूएट कर लेना चाहिए कि उसके credentials क्या हैं, उसकी reputation कैसी है। बट कोई ये नहीं बताता कि इसको ढंग से करते कैसे। बस एक कन्वीनियंट सा आंसर मिल जाता है कि अगर प्रोजेक्ट रेरा अप्रूव्ड है तो वो ठीक ही होगा। हाँ, डेफिनेटली रेरा होम बायर्स के हेल्प के लिए बना है, लेकिन ये कोई गारंटी नहीं है कि अगर प्रोजेक्ट रेरा अप्रूव्ड है तो वो हंड्रेड परसेंट सेफ ही होगा। प्लस अगर प्रोजेक्ट में कोई इश्यूज आ गए तो रेरा आपकी हेल्प ज़रूर करेगा, लेकिन उसके थ्रू सोल्यूशन आने में कितना टाइम लगेगा ये कोई नहीं बता सकता। मोर ओवर ख़राब कंस्ट्रक्शन क्वालिटी या builder से होने वाले हैरेसमेंट में रेरा आपको प्रोटेक्ट नहीं कर सकता। तो इसीलिए एक घर खरीदने से पहले आपको खुद builder के बारे में रिसर्च करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब रिसर्च करना मतलब गूगल करना, ये सबको पता है, लेकिन मेजॉरिटी लोगों को ये नहीं पता कि गूगल पे एग्जैक्टली ढूंढना क्या है और उस इन्फॉर्मेशन को इंटरप्रेट कैसे करना है और खुद के लिए यूज़ कैसे करना है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि एक builder का background चेक करते कैसे हैं, गूगल पे क्या ढूंढना चाहिए और रेरा में क्या चेक करना चाहिए। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। घर फाइनल करने के पहले आपको उस कंपनी के फाउंडर के बारे में भी एक बार रिसर्च करना चाहिए, क्योंकि एक रियल एस्टेट डेवलपर बनने के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए होता है। अब ये पैसा आया कहाँ से, वो डेवलपर बनने से पहले क्या काम करते थे, अब ये इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी कहाँ से? यूजुअली कंपनी के वेबसाइट से। एक बहुत ही क्लीशे कोट है that everyone has a past. अब जिनका पास्ट अच्छा होता है वो तो सारी दुनिया में जाके बताते हैं, बट जिनका पास्ट ख़राब होता है वही सारी दुनिया से छुपाते हैं। अब जिनके बच्चे अच्छे कॉलेज में पढ़ते हैं वो हमेशा उनके कॉलेज का नाम बताते हैं, उनकी कोर्स की डिटेल्स नहीं। वो ये नहीं बोलेंगे कि मेरी बेटी इंजीनियरिंग कर रही है, वो ये बोलेंगे मेरी बेटी आईआईटी दिल्ली में पढ़ रही है। सबको ब्रैग करना बहुत अच्छा लगता है। लोग अपने रेज्यूमे में छोटी सी छोटी अचीवमेंट भी लिखते हैं। सिमिलरली कंपनीज अपने फाउंडर्स उनकी जर्नी के बारे में अपनी वेबसाइट पे काफ़ी डिटेल में शेयर करते हैं। हाँ, लेकिन कुछ कंपनीज हैं जो कभी-कभी इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करते। लेकिन मेरा पर्सनल रिसर्च ये बोलता है कि जितनी भी बड़ी कंपनीज हैं, जितनी भी अच्छी कंपनीज हैं, ट्रस्टवर्दी कंपनीज हैं, वो अपने फाउंडर्स की पूरी हिस्ट्री, अपनी पूरी जर्नी, अपने सारे माइलस्टोन्स ढंग से शेयर करते हैं। अब जो लोगों ने शेयर नहीं किए हैं उनके बारे में आप एक्स्ट्रा गूगल कर सकते हो, लिंक्डइन पे जाके चेक कर सकते हो, बट एक बार उनके फाउंडर्स के बारे में रिसर्च ज़रूर कर लो। नेक्स्ट आपको कंपनी का परफॉर्मेंस चेक करना चाहिए, मतलब उन्होंने कितने प्रोजेक्ट्स डिलीवर किए हैं, कितने अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहे हैं और वो कौन सी स्टेज पे हैं, कितने फ्रेश लॉन्च की तैयारी हो रही है, कितना लैंड बैंक कंपनी के पास अवेलेबल है जिस पे वो फ्यूचर में नए लॉन्च ला सकते हैं, कंपनी को रियल एस्टेट सेक्टर में कितने सालों का एक्सपीरियंस है और उनके delivered projects versus under construction projects का रेशियो क्या है। मतलब अगर कोई नई कंपनी है और उसने सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट डिलीवर किया है और चार project early stage of under construction है, मतलब ये बहुत ही रिस्की प्रोपोजिशन हो सकता है।
नेक्स्ट आपको उनकी ग्रुप कंपनीज के बारे में चेक करना चाहिए, मतलब उनका प्राइमरी कोर बिजनेस क्या है, क्या उनका कोर बिजनेस कुछ और है और रियल एस्टेट उनके लिए एक एक्सपांशन स्ट्रैटेजी है, या फिर उनका कोर बिजनेस रियल एस्टेट है और बाकी सारी कंपनीज उन्होंने रियल एस्टेट के बेसिस पे ओपन की है। इसके साथ में आपको और एक चीज़ चेक करनी चाहिए कि इनकी ये सारी कंपनीज अपने रिलेटिव इंडस्ट्रीज़ में अच्छी कर रही हैं, सक्सेसफुल हैं या नहीं है, और वो अपने ब्रांड के बारे में, अपनी इमेज के बारे में कितने कॉन्शियस हैं, मतलब उनका नाम अपनी इंडस्ट्री में कितना अच्छा या कितना बुरा है और वो अपने एथिक्स के लिए, अपने वैल्यूज़ के लिए जाने जाते हैं या नहीं। नेक्स्ट आपको लीगल केसेस और उनके कंप्लेंट्स के बारे में सर्च करना चाहिए as a real estate company and as a group as well. अब लीगल केसेस तीन टाइप के हो सकते हैं। फाइनेंशियल केसेस मतलब फार्मर्स को लैंड के पेमेंट नहीं किए हैं, मनी लॉन्ड्रिंग का केस है या टैक्स फ्रॉड का केस है। दूसरे हो गए अथॉरिटी के साथ में, मतलब लैंड का ड्यू पे नहीं किया है, E D C I D C charges पे नहीं किए हैं। रेरा के साथ हो सकता है डॉक्यूमेंटेशन को लेके, प्रोजेक्ट के मास्टर प्लान को लेके या फिर प्रोजेक्ट की मार्केटिंग को लेके। तीसरा, होम बायर्स के साथ में लीगल केसेस हो सकते हैं for delay in the possession, उनके रिफंड को लेके। अब हर टाइप के केस का इम्प्लीकेशन अलग होता है। अगर फाइनेंशियल केस चल रहा है तो यूजुअली ऐसे केसेस बहुत ज़्यादा लंबे समय तक चलते हैं और प्रोजेक्ट फंस भी सकता है और builder बैंकरप्ट भी हो सकता है। अगर अथॉरिटी के साथ कोई केस चल रहा है फॉर आउटस्टैंडिंग पेमेंट तो ओसी मिलने में डिले हो जाएगा, रजिस्ट्री होने में डिले होगी और यूजुअली ऐसे केसेस के अंदर बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। अगर होम बायर के साथ में केस चल रहा है और बहुत लंबे समय से चल रहा है तो ये बताता है builder का एटीट्यूड और mindset towards the home buyer कि उसको होम बायर की प्रॉब्लम के साथ में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। इसके साथ में आपको बायर्स की कंप्लेंट्स भी सर्च करनी चाहिए। अब कंप्लेंट चार टाइप की हो सकती हैं, construction related, wrong commitment, refund या फिर मेंटेनेंस रिलेटेड। अब ये एक दो प्रोजेक्ट में स्पेसिफिक है या फिर मल्टीपल प्रोजेक्ट्स में रिपीटेड कंप्लेंट्स आ रही हैं। ये कंप्लेंट्स रीसेंट है, बहुत पुरानी है या फिर एक कंसिस्टेंट पैटर्न है ओवर द ईयर्स। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको ऑनलाइन सर्च में मिल जाएगी। नेक्स्ट आपको कंपनी की मार्केटिंग स्ट्रैटेजी को इवैल्यूएट करना चाहिए कि क्या वो कंपनी फिक्स्ड लिमिटेड डिस्काउंट दे रही है या फिर वो बहुत ज़्यादा ऑफर्स और डिस्काउंट्स रन कर रहे हैं। अब कंपनी लिमिटेड डिस्काउंट सिर्फ तभी देती है जब वो अपने प्रोडक्ट के बारे में, अपने ब्रांड के बारे में बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट है। कंपनीज बहुत ज़्यादा ऑफर्स और डिस्काउंट सिर्फ दो केस में देते हैं। पहला, जब वो अपने प्रोडक्ट के बारे में कॉन्फिडेंट नहीं है, और दूसरा, जब उनके पास वर्किंग कैपिटल का फाइट है और वो बहुत फास्ट पेस पे रेवेन्यू जनरेट करना चाहते हैं। अब यूजुअली ये काफ़ी रिस्की हो सकता है। नेक्स्ट है to check their financial statement, मतलब वो कंपनी का डेट कितना है, उसके असेट्स कितने हैं, उसके लास्ट कुछ सालों का रेवेन्यू और प्रॉफिट या लॉस कितना हुआ है। अगर ये पब्लिक लिमिटेड कंपनी है तो ये डिटेल पूरी ईजिली अवेलेबल है। अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो काफ़ी सारी वेबसाइट्स हैं जहाँ पे आप हज़ार पंद्रह सौ रुपये दे के ये पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा ट्रिकी है क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट समझ में नहीं आता, तो मैं इसको बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता। ये सिर्फ तभी करना चाहिए जब आपको खुद ये पूरा स्टेटमेंट समझ में आता है या फिर आपके पास कोई एक्सपर्ट अवेलेबल है जो ये काम आपके लिए कर सकता है।
Next is to check the RERA details. अब आइडियली ये सबसे पहला स्टेप होना चाहिए टू चेक कि प्रोजेक्ट का रेरा नंबर आया है या नहीं आया है। अगर प्रोजेक्ट का रेरा अप्रूवल नहीं आया है तो कोई भी केस में आपको उस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। बहुत बार ब्रोकर्स और आपको कंपनी के एम्प्लॉयज़ पुश करेंगे कि 15-20 दिन में रेरा आ जाएगा, आज आप एक ई ओ आई दे दो, क्योंकि इस प्राइस पे ऐसी अपॉर्चुनिटी आपको दोबारा नहीं मिलेगी। आइडियली ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मैंने बहुत बार देखा है कि रेरा का प्रोसेस छः आठ दस महीने से डिले हो गया है और बहुत सारे होम बायर्स एक जगह कमिट करने की वजह से मार्केट में बाकी अपॉर्चुनिटीज़ लूज आउट कर जाते हैं। तो आइडियली रेरा आने के पहले कभी कहीं पे भी इन्वेस्ट मत करो। दूसरी चीज़ आपको जो रेरा में चेक करनी चाहिए वो है मास्टर प्लान और उसकी कंप्लीशन डेट। क्या उसका मास्टर प्लान और उसकी कंप्लीशन डेट एग्जैक्टली सेम है जो डेवलपर आपको बोल रहा है या उसमें कोई डिफरेंस है? बहुत बार डेवलपर की कंप्लीशन डेट अलग होती है और रेरा पे कंप्लीशन डेट अलग मेंशन होती है। तो इस केस में आपको हमेशा रेरा की कंप्लीशन डेट ही कंसिडर करके चलना चाहिए। अब आई बिलीव मेजॉरिटी लोगों को पता होगा कि कैसे रेरा की वेबसाइट पर जाके प्रोजेक्ट की डिटेल्स को चेक करते हैं। इन केस अगर आपको नहीं पता है और आप जानना चाहते हो कि कैसे ऑनलाइन जाके रेरा की वेबसाइट पर डिटेल्स चेक करते हैं तो प्लीज़ कमेंट्स में मेंशन कीजिए। अगर काफ़ी सारे लोगों की ये डिमांड है तो मैं इस पर डेफिनेटली एक वीडियो बनाऊंगा। Last but not the least, आपको builder के डिलीवर्ड प्रोजेक्ट्स को ढंग से स्टडी करना चाहिए कि क्या वो टाइम से डिलीवर हुए थे या फिर उनके पोजीशन में कोई डिले हुआ था। एक प्रोजेक्ट को कंप्लीट होने में यूजुअली चार साल लगते हैं, पाँच साल भी लग गए तो ओके है, लेकिन अगर उससे ज़्यादा टाइम लगा मतलब उसमें डेफिनेटली कोई ना कोई इशू था। अब आपको एक प्रोजेक्ट का लॉन्च डेट और उसका पोजीशन डेट किसी भी प्रॉपर्टी पोर्टल से मिल जाएगा। इसके साथ में आपको डिलीवर प्रोजेक्ट्स पे खुद जाके फिजिकली इंस्पेक्ट करना चाहिए और वहाँ पे रहने वाले ओनर और टेनेंट से खुद फीडबैक लेना चाहिए on the construction quality, maintenance issues as well as the promises made by the developer at the time of purchase, क्या उसने वो बाद में फुलफिल किए या नहीं किए। अब बेसिकली हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ। अगर उसके मेजर प्रोजेक्ट्स में सिमिलर इश्यूज आ रहे हैं, मतलब वो अपनी गलतियों से नहीं सीखा या फिर वो डिलिबरेटली ये गलतियाँ करता है, तो फ्यूचर में जो प्रोजेक्ट्स वो लॉन्च कर रहा है उसमें भी ये सिमिलर प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। ऑल सेड एंड डन, ये पूरा रिसर्च प्रोसेस आपको हेल्प करेगा आपका रिस्क इवैल्यूएट करने में, लेकिन इसके बाद भी कोई गारंटी नहीं है कि वो builder फ्यूचर में डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। कोई builder कितना ही अच्छा, कितना ही बड़ा क्यों ना हो, उसके अगेंस्ट कोई ना कोई कस्टमर कंप्लेंट हंड्रेड परसेंट होंगी। उसमें से कितनी सच्ची है, कितनी झूठी है, ये फिगर आउट करना पॉसिबल नहीं है। हर builder के अगेंस्ट कोई ना कोई लीगल केस डेफिनेटली चल रहा है। आज शायद वो केस बहुत छोटा सा है, बट कब वो बहुत बड़ा बन जाए ये भी पता नहीं चलेगा। तो इसका सोल्यूशन क्या है? एक होम बायर कैसे फिगर आउट करे कि उसके लिए सही builder कौन है? अगेन इसका कोई फुल प्रूफ तरीका नहीं है, लेकिन आप तीन चीज़ें कर सकते हो अपना रिस्क और कम करने के लिए। सबसे पहले प्रेफरेबली आप एक रेडी टू मूव इन घर खरीदो ताकि ये डीले इन पोजीशन का रिस्क पूरा ख़त्म हो जाए।
इन केस अगर आपको अंडर कंस्ट्रक्शन ही खरीदना है तो पहले आप ऐसी कंपनी से खरीदो जिसका कोर बिजनेस रियल एस्टेट नहीं है, उसका रियल एस्टेट सिर्फ एक एक्सपांशन स्ट्रैटेजी है और उसके लिए अपना ब्रांड और अपना Reputation बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज इंडिया के टॉप डेवलपर्स की लिस्ट में ऐसी काफ़ी सारी कंपनीज हैं जिनका रियल एस्टेट कोर बिजनेस नहीं है, जैसे गोदरेज, टाटा, शापूरजी, बिरला, अदानी और काफ़ी सारी कंपनीज। दूसरा, आप या तो ऐसी कंपनी से घर खरीदो जिसका रियल एस्टेट में बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है और वो इतनी बड़ी कंपनी बन चुकी है कि उसके साथ में घर खरीदने में रिस्क थोड़ा कम है, जैसे लोधा, डीएलएफ, शोभा या प्रेस्टीज ग्रुप। अगेन ये पूरा फुल प्रूफ तरीका नहीं है, लेकिन ऐसे बिल्डर से घर खरीदने में आपका रिस्क थोड़ा सा कम हो जाएगा। आई होप आपको आज का वीडियो इंटरेस्टिंग लगा होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करो, अपने फ्रेंड्स, फैमिली, कलीग्स के साथ शेयर करो। और अगर आप रियल एस्टेट पे और नॉलेज गेन करना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं इसी तरीके से रियल एस्टेट पे और बहुत सारे वीडियोस बनाता रहूँगा। Signing off for today, I am Rohan Bhardwaj. Take care, have fun.